अब ही हम बनाएंगे हैदरावादी चिकन दम बिर्याली जिसके लिए हम कराही में डालेंगे 3-4 चमस तेल ये तेल और तेल को गरण होने देंगे अब कराही में डालेंगे ये तेज पत्ता ये तेज पत्ता हमारा पक चुका है अ-इस में डालेंगे हम अब यह जीरा हमारा पाई रखुगा है इस unified फदलीयेरिगेश काफी सारा प्याज यह पतली कटी गई हैा है हम प्याज भूंbon लेंगे typically फद्वन रख्यगाम हुआ चिकन भाइज रावादी चिकन दम बड़ियानी के लिए चिकन डाल रहेंगे इसमें इसकर से और चिकन को प्याज में मिक्स करेंगे और चिकन में डालेंगे हम अब नमक ये नमक डाल लेंगे और इसको हम मिक्स करेंगे चिकन को नमक और चिहाज में मिक्स कर लेंगे और इसको हम भख देंगे आज साथ मिनट के लिए और दस मिनट बात ये हम डापकन हटा लेंगे चिकन को चलाएगे और चिकन को चलाने के बाद इस चिकन में डालेंगे हम ये हल्दी पॉडर ये हल्दी पॉडर और इसी हल्दी इसके अंदर और ये लाल मिर्च पॉडर ये लाल मिर्च पॉडर और फिर इसके उपर से अध्रक और लतन का पेस्ट गोच अमच इसको हम मिक्स कर लेगे इस तरह से इसको मिक्स कर लेगे इसको मिक्स पूरी तरह से कर लेगे और इसको हम ढट लेगे पांच कर लेगे तो बचा हुआ पानी है वो सूप जाएगा चिकन का और ये पांच मिनित बाद चिकन हटा लेगे चिकन और ब्याज का पानी सूप चुका है और इसके उपर हम डालेंगे दो चम्मच बिरियानी मसाला बिरियानी मसाला डाल के इस तरह से मिक्स कर लेंगे मिक्स कर लेंगे ये पूरा हमारा मिक्स होती का बिरियानी मसाला इसके अंदर अब हम चिचन को भखके पांच मिनट तक पकने देंगे अधा घंडा भूगोया और इसमें डालेंगे एक पोटली ये पोटली इसके अंदर है चार हरी इलाची पांच लॉग चक्री का फूर और डाल चिनी इसको इसमें हम डाल देंगे और इस चावर को हम हाफ अधा ये और पांच मिनट बाद घॉटकन होटा लेंगे और डखकन बात चेंड़ को चला लेंगे अजैजिक हमारा पकने वाला है और इस चिकन पर हम डालेंगे और एक कप हेती वी दधी ये दधी इसके उपर ये दधी में पेटीषी डाल देंगें और ढटक्के पकने देंगे लोगी है यह पांच मिनिट बात अधाले कि ऐग来 मारत और शक्तों के तहए पूरी तरह से चीकन हमारा फक्क युका है इसको हमें बर्तन में निकाल लेते हैं इस तरह से चिकन को निकाल लेते हैं अब इस चिकन में हम डालेंगे यह आधी उबली हुई चावल इस तरह से आधी उबली चावल इस तरह से डाल लेंगे यह हमाई आधी उबली चावल और इस चाबल पर हम डालेंगे ये पहले से गोल्डेन के आवगा कटा हुआ प्यास ये कटा हुआ प्यास और इसके उपर धनिया पत्ता ये धनिया पत्ता और इसके उपर ये कटी हुआ पुदीना पत्ता और फिर हम इसके उपर डालेंगे ये चिकन ये चिकन साइड में भी साइड में भी चिकन डाल लेंगे ये चिकन हमने डाल लिया अब इसके उपर फिर से हम डालेंगे ये चावल ये आधी उबलीवी चावल ये आधी उबलीवी चावल चिकन के उपर में डाल लेंगे इस तरह से और इसके उपर हम डालेंगे फिर से ये कटी हुई प्याज ये कटी हुई प्याज हमने डाल लिया इसके उपर ये धनिया पत्ता ये धनिया पत्ता इसके उपर और ये कटी हुई पुदीना का पत्ता काफी सारा ये हमने डाल लिया अब इसके उपर डालेंगे हम ये बची हुई चिकन ये बची हुई हमारा चिकन इसके उपर डाल लेंगे फैला के हर तरफ इसको हम डाल लिए अब हम इसमें डालेंगे ये अब इसके उपर हम डालेंगे फैनली ये बच्ची हुई चावल ये बच्ची हुई चावल इसके उपर ये चावल डाल देंगे इस तरह से और हम इसके उपर बच्ची हुई ये प्यास ये बच्ची हुई प्यास इसके उपर डालेंगे हर तरफ फैल आके और इसके उपर हम डालेंगे ये बच्ची हुई धनिया पत्ता कटी हुई हमारा ये धनिया पत्ता और हम इसके उपर डालेंगे ये बच्ची हुई पूदीना पत्ता कटी हुई और इसके उपर हम डालेंगे यह घी दो चम्मच गी इसके उपर और यह डालने के बाद हमने साइड में यह आटा लगा लिया है और इसको पैक कर देंगे दम के लिए थाकि इसका गैस इसी के अंदर रहे और इसको दबा देते हैं इस तरह से चारों तरफ से यह दब चुका है और पैक हो चुका है और यह पांच मिनिट बाद हमें इसका ठकन हटा देंगे इस तरह से यह आटा हमारा पैकिंग जो था उसको निकाल लेंगे और यह रिटी है हमारा हैदरावादी चिकन दम बिर्यानी इसको हम साइड से निकालेंगे एक प्लेट में इस तरह से इस तरह से हैदरावादी चिकन दम बिर्यानी को निकाल लेंगे रिटी है हमारा हैदरावादी चिकन दम बिर्यानी और वे यो को कर वोए एकि आफ़ सर दो ह।